हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ दिलवार। मेरा coaching centre smart study for career में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोगों का जो टॉपिक है वो है BODMAS. इसको BODMAS भी कहते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल का सब्सक्राइबर नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइबर हो जाइए एंड मेरे साथ स्मार्टली स्टडी कीजिए। तो दोस्तों, और देर नहीं देर नहीं तो चलिए शुरू करते हैं। आप जो BODMAS थ्योरी जानेंगे उससे पहले आपको जानना है ये जो थ्योरी है इसको आ, क्यों जानना है हम लोगों को। तो यहाँ पर Question लिखा है, ये आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर दो नंबर Question में क्या लिखा है, two into two plus two divide two minus two. यहाँ पर आपको पता नहीं है आ, किसको पहले करना है, या मल्टीप्लाई पहले करना है या एडिशन या भाग या माइनस। स्टेप बाय स्टेप कैसे करेंगे यही जानने के लिए आपको पहले BODMAS थ्योरी जानना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं BODMAS थ्योरी क्या है। BODMAS थ्योरी जानने के लिए आपको पहले जो जानना पड़ेगा वो है इन, यहाँ पर देख सकते हैं V B O D M A S, इन सातों लेटर को आपको पहले जानना पड़ेगा कि सातों लेटर है क्या। सातों लेटर इसको एक साथ में BODMAS कहा जाता है। यहाँ पर देख लीजिए, भी मीन्स है बार, बार मीन्स आपको यहाँ पर देख सकते हैं आप बार वन प्लस सिक्स, इसके ऊपर जो है ये बार है। उसके बाद B, B means bracket, bracket यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट ब्रैकेट है, सेकंड ब्रैकेट, थर्ड ब्रैकेट। तो अगर तीनों ब्रैकेट है तो आपको तो पता ही होगा कि फर्स्ट ब्रैकेट, फिर सेकंड ब्रैकेट, फिर थर्ड ब्रैकेट का काम होगा। ओ मीन्स क्या है, ओ मीन्स है यहाँ पर ऑफ, ऑफ मीन्स होता है का हिंदी में, जो कि इसका ओरिजिनल जो काम होता है वो ऑफ का काम होता है इनटू की तरफ, इनटू की तरफ से। ऑफ एक्चुअली मल्टीप्लाई है, अगर कहीं पर भी ऑफ रहेगा तो वो गुना हो जाएगा, गुण करना पड़ेगा। लेकिन वो यहाँ पर देख सकते हैं और एक मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई मीन्स यहाँ पर इंटू गुना, तो इससे पहले इसको करना पड़ेगा, ऑफ का काम करना पड़ेगा। उसके बाद ऑफ के बाद डी आता है, D means divide, divide, M means multiply. इसके बाद देखिए ए, ए मीन्स एडिशन प्लस। उसके बाद देखिए एस यहाँ पर, तो S means subtract means minus करना पड़ेगा। अगर आपका Question मान लीजिए इसी तरह है कि आ, कैसे इसी तरह है, तो पहले आपको बार बार का काम करना पड़ेगा, उसके बाद आपका ब्रैकेट का काम करना पड़ेगा, उसके बाद आप इसी तरह नीचे चलाएगा धीरे धीरे। इसी तरह अगर इस टाइप का अगर मैथ करना है तो ज़रूर इसको याद कर लीजिए। याद करने के बिना इसको नहीं होगा, तो इसको याद करना मास्ट है। तो चलिए दोस्तों कुछ एग्जाम्पल ले लिए। तो इसको इस जो हमने बताया उसी तरफ से सॉल्व करके देखते हैं कितना होता है और कैसे होता है। तो चलिए पहले देख लेते हैं पहला नंबर क्वेश्चन जो है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बार नहीं है तो बार का काम नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर माइन यहाँ पर देखिए ब्रैकेट है, ब्रैकेट का काम पहले होगा। तो twelve plus two minus three into six minus two, जो ब्रैकेट है इसका काम पहले करना पड़ेगा। Six minus two means four हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, उसके बाद देखिए यहाँ पर प्लस है माइनस है इंटू इंटू है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो इंटू है मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई का काम पहले करना पड़ेगा। तो आपका हो जाएगा twelve plus two three into four हो जाएगा, थ्री इंटू फोर ट्वेल्व। उसके बाद देखिए दोस्तों, उसके बाद एडिशन का काम है, तो एडिशन का काम करना पड़ेगा। तो twelve plus two is equal to fourteen minus twelve, तो लास्ट में जो सब्सट्रैक्ट है वो आ, कम कर लीजिए, अब हो जाएगा टू, तो ये आपका टू आपका आंसर हो जाएगा। इसी तरह चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। दो नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर देखिए two into two plus two divide two minus two, तो पहले आप यहाँ पर देखिए इसका डिवाइड का काम पहले करना पड़ेगा, क्योंकि डिवाइड पहले इन प्लस इंटू माइनस से पहले डिवाइड है, तो डिवाइड का काम करना पड़ेगा। इसको टू इंटू टू लिख लीजिए, उसके बाद प्लस टू, सॉरी दोस्तों, two divide two is equal to one हो जाएगा, उसके बाद माइनस, उसके बाद देखिए आप देख सकते हैं टू इंटू टू है, तो यहाँ पर होगा इंटू का काम पहले हो जाएगा, तो यहाँ पर two into two is equal to four plus one minus two रह जाएगा। अब दोस्तों सब्सट्रैक्ट से पहले एडिशन का काम है, तो पहले प्लस का काम होगा, four plus one is equal to five minus two is equal to three, तो ये हो जाएगा थ्री हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर। इसी तरह चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बार का बार है एक वन प्लस सिक्स के ऊपर बार है, तो बार का काम पहले करना पड़ेगा, तो यहाँ पर सेवन हो जाएगा, सेवन माइनस, फिर दोस्तों आप जो है ये ब्रैकेट है, यहाँ पर देख सकते हैं ब्रैकेट है, बार का काम के बाद ब्रैकेट का काम आता है, तो ब्रैकेट को ब्रैकेट का काम करना पड़ेगा। तो ब्रैकेट का काम करने के लिए यहाँ पर देखिए ब्रैकेट के अंदर अंदर जो है एक प्लस है एक डिवाइड है, तो किसका काम आप पहले करेंगे, तो इस टाइम पे इस टाइम पे भी BODMAS का थ्योरी काम पे आएगा। तो यहाँ पर देखिए डिवाइड ऊपर है, एडिशन नीचे है, तो डिवाइड का काम करना पड़ेगा। तो आपका ब्रैकेट रहने दीजिए अभी, और fourteen minus divide seven is equal to two हो जाएगा, तो प्लस टू। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बोल सकते हैं कि ब्रैकेट तो नहीं उठा, फिर भी डिवाइड का काम किया। तो दोस्तों यही रूल्स है कि ब्रैकेट के अंदर अगर कोई डिवाइड या प्लस की और होगा तो उसको पहले सॉल्व कर लेंगे, उसके बाद ब्रैकेट को उठा देंगे। तो चलिए उसके बाद क्या हो जाएगा आपका सेवन, आप ब्रैकेट को उठा दीजिए, सेवन माइनस फोर तो हो जाएगा आपका थ्री। तो ये हो जाएगा आपका आंसर। सो दोस्तों अगर इस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर करना ना भूले और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।